मुरादाबाद विकास प्राधिकरण कार्यालय में आयोजित इन्वेस्टर मीट में करीब 2500 करोड़ रुपए की धनराशि के निवेश का प्रस्ताव प्राप्त हुआ, जिसमें कुल 32 निवेशकों द्वारा रियलिटी सेक्टर में करीब 2500 करोड़ के निवेश के प्रस्ताव मिले हैं। इस दौरान MDA के उपाध्यक्ष शैलेश कुमार सिंह ने amritvichar से खास बातचीत में बताया कि साल 2023 में मुरादाबाद विकास प्राधिकरण काफी महत्वाकांक्षी योजनाएं देने जा रहा है, जिनमें नया मुरादाबाद अबूद योजना के तहत मल्टी स्टोर भवन कांठ रोड को दिल्ली रोड से जोड़ने वाली 24 मीटर की फोर लेन सड़क, मुरादाबाद के एंट्री गेट का निर्माण, मोड़ातया झील को विकसित करने, सोनकपुर योजना, वासी योजना के साथ ही मुरादाबाद शहर की आन बान शान पीतल दस्तकारों को रोजगार से जोड़ने के साथ ही अन्य तमाम महत्वाकांक्षी योजनाएं शामिल हैं, जिनके बारे में MDA उपाध्यक्ष ने विस्तार से बताया।
पूरी दुनिया में पीतल नगरी के नाम से अपनी पहचान रखने वाले मुरादाबाद शहर को एक नई पहचान मुरादाबाद विकास प्राधिकरण देने जा रहा है। यूँ तो लगातार समय समय पर मुरादाबाद विकास प्राधिकरण की ये मुहिम, ये कोशिश रहती है कि मुरादाबाद को आगे लाया जाए। मेरे साथ मुरादाबाद विकास प्राधिकरण के वीसी सर हैं। सर, जो मीटिंग हुई थी इन्वेस्टर्स की, किस तरह के प्रस्ताव और क्या आगे की रणनीति है?
देखिए, आवास एवं शहरी नियोजन विभाग द्वारा कल प्रदेश में सब जगहों पर इंवेस्टर्स मीट का आयोजन किया गया था। तत्क्रम में मुरादाबाद विकास प्राधिकरण के द्वारा भी किया गया था। तो यहाँ पर अभी तक हमें कुल जो है बत्तीस प्रस्ताव प्राप्त हो चुके हैं ग्रीनफील्ड निवेश के, जिसकी कुल लागत लगभग 2500 करोड़ है। और हमें पूरी उम्मीद है कि अगले एक हफ्ते या दस दिन के समय में हमें जिस तेज़ी से प्रस्ताव प्राप्त हो रहे हैं यहाँ मुरादाबाद के और गजरौला के, तो सब मिलाकर के हमें करीब 4000 करोड़ का निवेश आवास एवं शहरी नियोजन विभाग के अंतर्गत मिलने की पूरी उम्मीद है। इन्वेस्टर्स मीटिंग में जितने हमारे जो संभावित निवेशक हैं, जो कि हमारी अलग अलग टाउनशिप की स्कीम्स में, किसी कॉमर्शियल प्रोजेक्ट में, इस तरह की स्कीम्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो वो अपने प्रस्ताव देते हैं कि हम ये ये इन्वेस्ट करना चाहते हैं और हमें इन इन बिंदुओं पर जो है आपसे सहयोग की अपेक्षा है। तो एक तरीके से गवर्नमेंट और जो ये हमारी निवेशक हैं उनके मध्य एक एमओयू साइन हो जाता है। तो कैपिटल उनको इन्वेस्टमेंट करना है और हमें जो है फैसिलिटेटर की भूमिका में रहना है। तो इस प्रकार से एक तरीके से गिव एंड टेक जो म्यूचुअल रहता है, उससे शहर को जो है लाभ मिलने का।
इन्वेस्टर्स मीट्स से अलग अगर हम बात करें, 2022 में काफ़ी सारे प्रयास किए गए, 2023 में मुरादाबाद को क्या सौगात देने जा रहा है MDA?
देखिए, मुरादाबाद विकास प्राधिकरण इस साल जो है उनकी कई सारी महत्वाकांक्षी योजनाएं हैं, जिसमें से एक हमारा जो नया मुरादाबाद स्कीम है उसके अंतर्गत जितनी भी सड़कें हैं उनके सबके अपग्रेडेशन का काम हम लोग इस पर कार्य कर रहे हैं। दूसरा हमारा जो एक अभ्युदय योजना के अंतर्गत एक मल्टी स्टोरी भवन हम लोग बना रहे हैं, जिसमें कि यहाँ के जो गरीब तबके के छात्र हैं उनको जो है मौका मिलेगा रेजिडेंशियल एक कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ने का और सिविल सर्विस और बाकी जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उनमें जो है अपना सपना साकार करने का। इसके अलावा एक और महत्वाकांक्षी परियोजना है जो कि हमारी कांठ रोड से दिल्ली रोड को जोड़े जाने वाली एक 24 मीटर की चार लेन की सड़क बनाने की परियोजना है। उस पर भी काम शुरू हो चुका है। इसमें जो विभिन्न विभाग हैं उनके साथ हम लोगों की बैठक हो चुकी है। हमारे मंडलायुक्त महोदय और जिलाधिकारी साहब के साथ हम लोगों ने जाकर के मौके का सर्वेक्षण भी किया है। तो ये योजना भी हमारी इसी साल इम्प्लीमेंट होने की संभावना है। और इसके अलावा जो है एक बड़ी महत्वाकांक्षी परियोजना थी जो हमारे मुरादाबाद शहर के एंट्री गेट का निर्माण होना था, तो वो निर्माण भी लगभग पूर्ण हो चुका है। एक हमने मोढ़ा तैया झील के विकास का कार्य लिया था, वो कार्य भी जो है अब जैसे ही अच्छा मौसम शुरू होगा तो उस कार्य को भी हम लोग तेज़ी से पूर्ण कराएंगे। तो सब मिला करके इस बार जो है हमारी सोनकपुर योजना भी लॉन्च होगी और कई सारी ऐसी आवासीय परियोजनाएं हैं जिससे कि हर एक तबके के लोगों को उनके सपनों का एक आवास मिल सके, उस पर प्राधिकरण लगातार कार्य कर रहा है।
मुझे लगता है कि आखिरी सवाल और महत्वपूर्ण सवाल, मुरादाबाद सनदी शहर पीतल का है, आर्टिजन्स के लिए क्या कुछ है सर?
हाँ, ऐसा है कि आर्टिजन्स इस कहें मुरादाबाद शहर की जान है और जो यहाँ पर एक तरीके से आजीविका का साधन है वो आर्टिजन्स के द्वारा जो किए जा रहे कार्य हैं वो हैं। तो हम लोगों ने जो भी मुरादाबाद महायोजना भी हमारे बोर्ड ने पास की है, उसमें भी हम लोगों ने ये प्रावधान किया है कि जो हमारे आर्टिजन्स हैं उनके लिए एक सेपरेट एक शिल्प ग्राम की स्थापना की जाए और इसके लिए हम लोगों ने एक लैंड का आइडेंटिफिकेशन भी किया है। साथ साथ उनको एक प्रॉपर जो है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रदान करते हुए उनके लिए एक टाउनशिप डेवलप करने के लिए भी प्रस्ताव हमने महायोजना में ही दिया है। इसके अलावा जो है हमारी जो स्मार्ट सिटी है उसके अंतर्गत भी जो है न, जो नगर निगम के अंतर्गत आती है, उन्होंने भी जो है उनका जो अपरेटस वगैरह है उसके अपग्रेडेशन के लिए भी प्रस्ताव स्मार्ट सिटी के अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं। बाकी जो है एक सुनियोजित विकास के लिए हम लोग कार्य कर रहे हैं, तो उससे हमें पूरी उम्मीद है कि हर एक तबके के व्यक्ति को उससे लाभ मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया Amritvichar से ख़ास बातचीत करने के लिए। थे मुरादाबाद विकास प्राधिकरण के वीसी। का साफ तौर पर कहना है कि मुरादाबाद विकास प्राधिकरण लगातार आम जनता के लिए कार्य कर रहा है और मुरादाबाद विकास प्राधिकरण की ये मुहिम है कि 2023 में कि मुरादाबाद को एक नया मुरादाबाद दे सकें। कैमरा पर्सन फरदीन अली के साथ मैं अब्दुल वाजिद, Amritvichar, मुरादाबाद।